चाल चत्रभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं किसान बिरादरी है, किसान में जातियां होती हैं, बटवारे भी बहुत हैं, हमारी अंदर की कमजूरियां बहुत हैं लेकिन जब कोई संकटा आता है, कम से कम हम इखटा हो जाते हैं एंबिये करने के बाद, महेंगी डिग्रीज लेने के बाद, जब कोई चपरासी सरकारी चपरासी बनने को लंबी कतार में खड़ा हो जाता है नोजवान, दर्द होता है 2019 में नीथी आयो की रिपोर्ट आती है, कि उत्तर प्रदेश की स्वास सुविध हैं इस देश की सबसे खराब है पिता जी का भी निधन करोना में हुआ है, तो मैं कैसे बुला दूँ और जिस परिवार ने कुछ खोया है, वो कैसे बुला दे पब्लिक तो फिर वोट कैसे देगे उन मुद्दों पर, जब मुद्दे बनाई ने रहे हम लोग, तो मैं यह कह रहा हूँ, मैं कैंडिडेट बाद में दूँगा, मैं चुनाव का पचार बाद में करूँगा, मैं पहले अपने मुद्दे बताना चाहता हूँ, मैं शायद पहला राजनितिक व्यक्ति हूँ, जो यह कह चुका है, कि हम कोई भी महिला के विरुद कोई अपराद, संगीन अपराद में इल्जाम भी लगा हो, हम चुनाव नहीं लडाएंगे हो जो पर चाहते हूँ! हो जाएंगे राजनित अपरादी corazón गभाएंगे चाहते हूँ, हम चाहते हूँ, हम पर जाएंगे चल चुत्रा भ्यार में आपका स्वागत है आज हमारे साथ हाली में बने राष्ट्र लोगदल के राष्ट्र अध्यक्स शी जैन चौदरी जी है जैन जी बहुत-बहुत स्वागत आपका CCA में जैन जी आज जब ये इंटर्व्यू हो रहा है तो हम शायद आजाद भारत का सबसे बड़ा एक किसान अंदोलन देख रहे हैं दिल्ली की सरहदों में जो हो रहा है वो कहीं एक रूप में बिलकुल एतेहासिक है इस तरह का अंदोलन शायद इसके सबसे खरीब कुछ आता है जो बोट कलब का अंदोलन 1989 में हुआ था और इसमें पंजाब, हर्याना, राजस्तान के साथ-साथ पश्चे मुत्रप्रदेश भी एक बहुत मुख्य भूमिका निभा रहा है। तो आपको क्या लग रहा है कि इसका क्या आसर रहेगा पश्चे मुपी में। जो गन्ने का उत्पादन छेतर है पश्चे मुत्रप्रदेश में। वहां काफी समय से किसानों में उबाल है। भुकतान 14 दिन में होना चाहिए। कानून ये कहता है। बीजेपी जब विपक्ष में थी तो चिला चिला के कहती थी। उन्होंने वादा किया। खुद नरेंदर मोधी साहब जो प्रधानमंत्री हैं। जब विदानसभा के चुनाव में प्रचार करने आये। उन्होंने गन्ने को लेकर इस फसल को लेकर और खेती करने वाले किसानों की जिविका में सुधार लाने के लिए बड़े बड़े वादे किये। यहां तक भी कहा था कि विजनौर की सभा में मुझे द्यान है कि चौदी चरंच सिंग जी के नाम से एक नई योजना बनाई जाए। किसान के वेलफेर के लिए। सुधार लाने के लिए। तो सब हुआ नहीं है। दस हजार करोड का बकाया है। चौदा दिन में तो पेमेंट भूल जाए। डेड़ डेड़ साल तक लटका हुआ है बुक्तान। ब्याज जो किसान का हक है बार-बार कोट में जाना पड़ता है संगठनों को लड़ाई लड़नी पड़ती है। तो कानून तो सपष्ट है। सरकार के पास तमाम हत्यार होते हैं। प्राइविट सेक्टर पे दवाब भी सरकार चाहे तो बना सकती है। लेकिन कोई उनकी मंसा साफ नजर नहीं आई। तो इस कारण से नराजग्यां पनप रही हैं। समय समय पे आंदोलन होते आए हैं। हैं। हमारे हैं मंधी वेवस्था कमजोर है। लेकिन फिर भी धान की गहों की बहुत बड़ी पैदावार होती है। और गन्ने के साथ साथ गहों की पैदावार भी पश्ची मुत परदेश के गन्ना उत्वादन चेत्र में होती है। तो जानते हैं। आज एक विधायक हैं भुलंचेर के भारती जनता पार्टी के जिन्होंने चिठी लिखी है सरकार को और कहा के बीस बीस दिन तक तुलाई के लिए क्रे केंदरों पे किसानों को बैठे लेना पड़ता है। कहीं कोई सरकारी विवस्था गेवों खरीद की उन्हें दिखाई मन्ड मेउस्ता कम्जोर है हमारे आज हुरभारते था सरकार को उस तरह द्धान देना चाहिए था उसको दुरुस्थ करना चाहिए था और हमारे यह के किसान घ्र pirmaat जाते हैं मतोरा के किसान भी जाते हैं पलवल होडलियों पर जाते हैं और इस बेल्ट में आप जाये तो तो उने मालूम है कि हर्याना पंजाब में जिस तरह से मंडी व्यवस्था विक्सित हुई हैं और उससे जो किसानों को लाब मिला तो पश्चमी यूपी का किसान भी देख रहा था उन्हें महसूस हुआ कि कहीं न कहीं जो कानून कें सरकार इस तरह से जल्दबाजी में लाई हर्याना और पंजाब के किसानों ने जब पहल ली उत्राखंड के किसान भी हाँ दिल्ली घाजयबाद तक पहुचे उत्रपरदेश के किसान भी निकलने लगे अब जिस तरह से बल परियोग करके उठाने की मंचा सरकार की थी किसान बिरादरी है किसान में जातियां होती है हैं बटवारे भी बहुत हैं हमारी अंदर की कमजूरियां बहुत हैं लेकिन जब कोई संकट आता है कम सेगम हम इखटा हो जाते हैं तो यह बहुत बड़ा कारण है इस आंदोरन को इतने लंबे समय चलने ता कि जन समर्तने से मिल रहा है और जब-जब मौका मिलेगा अपन जोबान बे रट लग गई अब आग वहां लग दिल्ली में बैठके कुछी कहते हैं रो किसान नीमान देशाम उनको कुछ पार देंगे आप ही पीछे अट जाओ गोजी जी एसे पे छोड़ दो हम तो पैदा ही सिद्धी हुए ते हैं और सीडिसी बात है किस चीज का भाव चार साल से नहीं बढ़ा हो डीजल आपने डाइसो कितना परसेंट बढ़ गया बिजली का भाव जो जब से योगी जी आए जब कि उत्तर प्रदेश में ग्रामीड उत्तर प्रदेश की बिजली का कर आज सबसे जादा है देश और पूरे उत्तर भारत में सबसे हाइस्ट पर उनेट बिजली का भाव है जो सरकार ले रही है तो सरकार को पता है इसा खाद का भाव बढ़ गया यूरिया का भाव बढ़ गया डियेपी का भाव बढ़ गया ऐसे में अगर सरकार चैन कर रही है भाव तै कर रही है और पांच रुपे भी नहीं बढ़ा जा रहा इतन आपने कहा कि इसको एक जन समर्थन और साथ में आपने ये भी कहा कि चाहे अंदर में बिरादरियां हैं किसानों में लेकिन जब संकट आता है तो लोग साथ आते हैं 2013 में कुछ बहुती दुर्बा के पूर्ण घटनाई हुई थी एक हिंसा हुई थी जिससे कही न कहीं किसान हिंदू-मुसल्मान में बटा था जाट मुसल्मान में बटा था पश्चे मुत्र प्रदेश में क्या आपको लग रहा है कि कहीं न कहीं इस आंदोलन की वज़ा से वह जो एक खाई पैदा हुई थी जो बड़ी-बड़ी हमने महापंचायते पश्चे मुत्तर प्रदेश में देखी आप कहीं उसार में खुद रहे हैं आपको लग रहे है कि क्या इस आंदोलन से फिर से वह एक फूट आई थी जो एक खाई आई थी वह कहीं भर पारी है अब परिवारिक जीवन में भी आप देखिए दो भाई रह रहे हैं जब एक भाई पर कोई संकट है या कोई तनाव है दूसरा साथ आता है और जब साथ तो पुरानी बातें भूलनी पड़ती है बहुत घहरी चोट लगी मैंसे इंकार नहीं कर रहा और हम लोग कभी सोच नहीं सकते थे कि इतनी बहानक तस्वीर पश्ची मुत परदेश की बनेगी क्योंकि यहां एक परंपराय थी ताना बाना था रिष्टे थे एक दूसरे की राजनीतिक सहीहोग भी सामाजिक सहीहोग भी लोग किया करते हैं मुझफवन नगर को महबबत नगर कहा जाता था तो सारी चीज बहुत जल्दी द्वस्त की गई और एक चाल के तहत वह हुआ किसी को कुछ मिलता तो अहनी दंगेज होते हैं तो गरी बाद में पिस्ता और तरक्की रुख जाती है बदनामी हुई मैं जानता हूं परस्नली कितने मैंने नौजवानों से बाद चीट करी बाद में को एटी सेक्टर में काम कर रहा है वो अपने बता था मालिक को मकान मालिक को कि मैं मुझफवन अगर से हूं यंग आदमी उसे क्या मतलब लड़ाई स पड़ा लिखा उसे किराय में जगा देने को भी लोग मने कर देते थे तो मजबफन अगर से है मतलब जगडालो दंगाई तो यह हमारी चाप यह हमारी पैचान कभी रही नहीं और मैं जानता हूं कि जब इस आंदोलन में साथ बैठ रहे हैं लोग साथ चल रहे हैं एक दूस करीब मिशलमान वारे तो दोस्तो यह जाट जारत तो नहीं मिलगे बुशलमान से तो बलोग कोली भरी नी गई जब कोली भड़नों के फेर यह से तो आड़ना दोती तो है चाब इच्छे का रुए ता आच बावगाँ आड़नी को इंबाई चिले बात बनने किनी सच्च मनते भरकोली आजाओ तो नहीं आड़नी को आड़नी को आड़नी को आड़नी को एक बड़ा सवाल जैन जी कि एक तरफ तो यहाँ पर जो एक गन्ना छेत्र माना जाता है पश्चिम उत्रप्रदेश के कई सारे जिले हैं और उसी के साथ साथ वहाँ पर जो एक आपदा आ रही है वो एक चीज़ है लेकिन उसके साथ साथ यह दोनों लॉकडाउंस के बाद और कही ना कही नोटबंदी का भी इस पर प्रभावरा है बेरोजगारी का दर जबरदस बढ़ा है अभी CMIE की रिपोर्ट आई है जिसके तहत यह सामने आया है कि पूरे देश में 6.9 प्रतीशत तक बेरोजगारी हो गई और उत्तरप्रदेश इससे कोई अच्छूता नहीं रहा है मतलब अगर आज आप लोगों की सरकार आने वाले चुनाव में बनती है बाइस में आप लोग इसके लिए क्या खदम लेंगे क्योंकि एक बहुत बड़ी संकट बेरोजगारी बने जा रहा है पिछले साली अगर हम देखें तो यूपी पुलीस बोर्ड ने पांच हजार पचासी वेकंसी के लिए एक एक एक्जैम लिया ते जिसमें चार लाग से साधा अप्लिकेंट्स आये तो यह मिसमैच इतना क्लियरली नजर आता है सुबह हो शाम हो गर्मी हो सर्दी हो वहां उत्तर प्रदेश की सड़कों पर नौजवान लड़के रोज दोड़त वे नजर आते हैं पुलीस की भरती के लिए और भरतियां भी नहीं हो रही है तो क्या आगे का रास्ता आप देख रहे हैं इसमें आपने सही कहा नोट बंदी और कुछ हद तक GST और अब यह लोगडाउन इसका सीधा प्रवा पढ़ा है छोटे वेपारी पर छोटी दुकान चलाने वाले छोटे कारखाले चलाने वाले लोगों पर उत्तर प्रदेश म कि सोच होनी चाहिए किसी तरह ओ फॉर्मलेजेशन की तरफ आएं एक जो धाचा है अर्थ व्यवस्ता का अस्तोच्थाई धाचा है उस मेंस्ट्रीम में मुख्यधारा में वो आएं उसके लिए व्यवस्ता हैं सरकार को करनी होंगी चौधी चरण सिंग जी कहते थे कि अग अगर बड़े लोगों के हाथ में ही रह जाएगा तो बेरुजगारी आएगी और जो रूरल सेक्टर में अग्रिकल्चर में भी जो डिजगाइजड अनेम्प्लोइमेंट है कि मेरा परिवार है मेरा खेत में उसमें लग रहा हूं कोई गिंती नहीं कर रहा कि आप आपने पढ़ाई भी कर ली इस खेत में जमीन पे इतने लोगों की जुरूरत नहीं है अब आधुने खेती हो गई है लेकिन फिर भी जब कोई वचारा नहीं है सब लोग उसी काम को कर रहे हैं और सरकार फिनको गिंती भी नहीं है तो चौदी साहब इस बातों को कहते थे और आज यह भानक स्थितिया हैं एंबीए करने के बाद महेंगी डिग्रीज लेने के बाद जब कोई चपरासी सरकारी चपरासी बनने को लंबी कतार में खड़ा हो जाता है नौजवान दर्द होता है और इस बीच में यूपी सरकार की अपनी भूमिका देखो मैं यह नहीं कह रहा पारदर्शी तरीके से हो भेदभाव ना हो और यह तो वादे योगी जी ने किये थे सवाल यह है कि योगी जी कहते तो बढ़िया बाते हैं लखनाओ में बैठके जमीन पर धरातल पर होती नहीं अभी मैं पढ़ रहा था इस बजट में भी उन्होंने कहा है कि हम हर जिले म पॉलिसी बन जाती है बिना गिसी प्लैरिनिंग बिना किसी योजना बिना इस ऐन किसी कितना बजट धिया इस हर जिले में मैं हब बनाने का पाचास करकार टõ्टल बुरे यूपी के ले है किए in this budget तो तो क्या पाचास करोड में आप ऐसा कोई हब बना पाऊ वे वहारसकों जिसका कोई प्रफाब मिले, भर्तियां कभी खोट मर्टक जाती है, कभी जो है, सरकारी विड्रो कर लेती है, और मैं पूछना चाहता हूँ कि जब ये सेंटर भी बना जाते हैं, भोगौलिक स्थितियों को ध्यान में रख के होने चाहिए, अब कोई मेरट का बच्चा इम्तियान देने जा रहा है गाजिपूर तक, उससे शुल्क भी लिया जा रहा है, उससे सोविधा शुल्क भी लिया जाएगा, नोक्री लेने के लिए कई उसमें दलालोंगे बीच में, और फिर नोक्री नहीं मिले गया, तो बड़ा नहीं आ रहा है कि मेरी तंखा कहां से मिलेगी, मेरा काम कहां से दुबारा स्थापित होगा, तो पुंजियां खतम हो गए लोगों की, वाइप आउट हो गए हैं लोग, स्मॉल बिजनेसे वाइप आउट हो गए हैं, और इसमें टेक्नोलोजी की तरफ लोग जा रहे हैं, स लोग मंगा रहे हैं समान, क्या वो वापस ग्रहक जाएगा, ग्रामीन हाट में जाएगा, मार्केट्स में जाएगा, उन छोटी दुकानों में जाना पसंद करेगा, तो एक स्किलिंग की जुरूरत है उनको, और कहीं न कहीं सबसिडाइज जो भी सेवाई हम दे सकते हैं, बिजली की बात हुई थी, बिजली आप उनको दे दीजिए, कुछ तो सबसिडी दीजिए, जो बार बार टैक्स वसुला जाता है, बार बार कोई भी अथर्टी उनको जाके दंकाना शुरू कर देती है, उस पर अंकुष लगाईए, और व्यापारी जाद कुछ मांगता न जाने यहाए, यह नौजवान तो दूसरे मूर का आए, यह ठान वाले नहीं किसी दो, किसे कहते हैं, तो सी बातां में लगते भाड़ देंगे, एक मेरा यह सवाल है कि एक बहुत बड़ा तबका जो मजदूरी करने शेहरों में आता है, उसका भी पूरी तरह से रोजगार कहीं न कहीं थप हो चुका है, लिकुर्स कंस्ट्रक्शन सेक्टर रिवाइब नहीं हो पा रहा है, अभी भी बहुत सारे जो अनौर्गनाइज सेक्टर में जिसके आप MSME की बात करते हैं, वो भी पूरी तरह से खुली नहीं है, और मतलब वेजेज भी बहुत घटा दी है, जो हमारा अभी अनुभवरा है, लोगों से बात करके, मजदूरों से बात करके, तो यहां पर क्या आप एक बेरुजगारी भत्ता को इन्वेसाज करते हैं, क्या आपको लगता है, जब तक चीजे वापस अपने पैरों पर नहीं खड़ी होती है, क्या एक बेरुजगारी जैसी कोई स्कीम होनी चाहिए, शहरी मजदूरों के लिए, लॉकडाउन में आपने देखा, योगी सरकार लेबर लॉज को अमेंट करने पर तुली, तीन साल के लिए खारीजी कर दिये, जबकि उनको उल्टा विपरीत कुछ करना चाहिए था, और हैंड होल्डिंग करनी चाहिए था, और कितने सौ किलुमीटर बिचारे लोग परिवार समेत बड़े बड़े शहरों से पलायन करके गाउं की तरफ लोटे थे, उनके लिए भी कोई सुविदा सरकार ने नहीं दिये, आप ठीक कह रहे हैं कुछ नकुछ सेक्यूर्टी नेट सेफटी नेट सरकार क अजये को देना चाहिए और नरेगा में मेरा नुभव यह कि क्योंकि बहुत से लोग अब गाउं में लोटे हैं क्योंकि उन्हें पता है हमारा घर है हमारा परिवार है और कुछ जब तक रिवाइब चीज़े नहीं होंगी तो मैं नहीं लोटूँगा शेर में या जहां मे जाएगा जैसी योजना को खेती से भी जोड़ने का एक अच्छा प्रस्ताब है हम भी कफी लंबे समय सिक्सी बाकालत करते हैं क्योंकि किसान की लागत भी कम हो जाएगी और खिसानों को हमारे पश्ची में उत्रपरदेश में मेरा नुभव है क्योंकि यहां लेबर के रे जैन जी एक बड़ा महत्वपूर्ण मुद्दा है इस मुल्क में और उत्तरप्रदेश में खास करकी दोहजर उन्निस में एक रिपोर्ट आई है नीतियायो की तो ऐसा भी नहीं है कि यह कोई ऑपोजिशन से रिपोर्ट आ रही है किसी की रिपोर्ट आ रही है दोहजर उन की सबसे खराब हैं और सरकारी स्वास्तुविधाएं या सारवजिनिक स्वास्तुविधाएं जिने कहते हैं वो चर्मरा चुका है पूरी तरह से और ये सबसे ज़्यादा अभी कोविड-19 के क्राइसिस में नजर आया है जहां पर बहुत सारे लोग इस महमारी के दौरान बढ़ सकते थे लेकिन मूल भूत स्वास्तुविधाएं भी सरकार की तरफ से नहीं मिल रही हैं प्राइवेट कुछी लोग अफोर्ड कर सकते हैं और बाखी सारा मतलब लग भग आज बोला जाता है कि जोला चाप डॉक्टरों ने यूपी को संभाला हुआ है इसमें आप क्या आपको क्या लग रहा है क्या आपके लिए क्या ये एक चुनावी मुद्दा है क्या आपके लिए एक राजनेतिक मुद्दा है क्या आपको लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा सुधार की जरूरत है सरकार की कहीन कहीं प्राइरिटी होनी चाहिए कि गरीब से नहीं थी कोई प्लैनिंग नहीं थी कम्यूनिकेशन फेलियर रहा और क्राइसिस मैनेजमेंट में बहुत बड़ा फेलियर रहा है और ऐसी चीजें हमने देखनी पड़ी हैं वे तस्वीरे कौन भुला पाएगा कौवे कुत्ते लाशों को नोच रहे हैं हमारी नदिया लवलुवान हो गई हैं लाशों पेसे आप उठा रहे हैं कपड़ों को उठा जा रहा है क्योंकि सरकार सारा जो है दवाना चाहती है छुपाना चाहती है नीति आयों कह रहा है 2019 में जब यह सब नहीं हुआ था उससे पहले भी पार्लेमेंट में केन सरकार ने भी कहा अगर हम उत्तरप्रदेश की बात करें कि पीएसी नेटवर्क बहत खराब है और कुछ 942 पीएसी ऐसे उत्तरप्रदेश में है जो केन सरकार ने लोकसाबा में है जवाब दिया है 942 पीएसी ऐसे हैं जिसमें ना पानी है ना बिजली है ना सड़क है डॉक्तर टू पेशेंट रेशियो उत्तरप्रदेश में पूरे देश के मुकाबले सबसे खराब बत्तर तो एक इंस्ट्रास्ट्रेक्टर प्रॉब्लम है एचर प्रॉब्लम है और जब कि अधर देना चाहिए तर पॉब्लिक सेक्टर हेल्थ पर द्यान देना चाहिए था हमने का हम इंशोरेंस दे देंगे के सरकार की योजन आई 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 उश्मान कहां है हवा में तोड़ गया सब कुछ ना ओक्सिजन ना दवा मतलब आप अस्पताल में भढ़ती कर र पूरे देश भर में दोड़ा आदमी इंजेक्शन के लिए ऐसा तो कभी नहीं सोचा था पिता जी कभी निधन करूना में हुआ है तो मैं कैसे बुला दो और जिस परिवार ने कुछ खोया है वो कैसे बुला दे तो दोश भी हम देना चाहते हैं इनको कमिया रही सरकार की क और साथ-साथ आगे के लिए हमें देखना है कि जो मद्दाता है उत्ते प्रदेश का वह उमीद रखे कि अगली सरकार जो होगी और हम लोग उसमें भूमिका अपनी बनाएंगे चुनाव के पहले भी हम लोग स्वास्त के छेत्र में कैसे सुधार लाना अपना प्लैन कि कम से कम दुगना होना चाहिए बिलकुँ खासकर कि ऐसी स्थिति में डवली एचो कहता है कि अबाउट सेवन एट परसेंट मिनिममम जीडीपी का हेल्थ पे स्पेंड होना चाहिए तो यह बड़ा पैलू है नर्सिस की अवेलिबिलिटी नहीं है मेडिकल एजुकेशन से सब्सक्राइब को और बढ़ावा देने की जुरूरत है तो मेरे लिए एक तो इंफ्रस्रेक्टर प्रॉब्लम है उसे ज्यादा इंपोर्टेंट एचार प्रॉब्लम है तो जो अगली सरकार होगी निश्चित तोर पे गंबीर होगी इसका जैन जी उत्तर प्रदेश की रा बहावित हुई है और कहीं ना कहीं चाहे वो खेती के मुद्दे हो चाहे मजदूरी के मुद्दे हो चाहे सडग पानी बिजली के मुद्दे हो चाहे स्वास्त और शिक्षा के मुद्दे हो ये पीछे हट जाते हैं ये मुद्दे बनते ही नहीं है इसमें इतनी बड़ी एक अबदा के बाद क्या आप उमीद कर रहे हैं कुछ बदलावाएगा इस बार चुनाव में? मुझे जहां भी आपने नहीं पूछा है लेकिन ज्यादा तर पत्रकार अगर सवाल पूछते हैं तो सीधा सीधा पूछते हैं जाट तो पिसले एलेक्शन में भी ऐसा हुआ कई बार मैंने जवाब दिया फिर शायद पचासवी बार जब मुझे पूछा गया जाट क्या करेगा तो मेरे अंदर भी थोड़ा ओबाला गया क्यूंकि मैं उस कल्चर में कभी पला बढ़ा नहीं हूँ तो मैंने भी का भी जाटों का मैं कैसे जवाब दे दू वो मेरी कहने की मंजसा थी वो भी होसे आ रहे हैं वो भी समाज के साथ चलेंगे उचित फैसला लेंगे मैं कौन होता हूं उस ही को उस ब्यान को तोड मरोर के पेश कर दिया उसका खामियाज हमें बूगतना पड़ा कुछ हथ तक तो आइडेंटिटीज के इर्दगीर्द राजनिती रहेगी अनफॉर्चनेट चीज यही है और इसको अम दर किनार नहीं कर सकते इसके साथ हमें काम करने की जरूरत है चौधी चरण सिंग जी किया करते थे कि उन्होंने फॉर्मिलेशन बनाएं कि जो वो जा स्था को समझना पड़ेगा तभी आप बदल पाऊंगे तो उनको पॉलिटिकल रेप्रेजेंटेशन देने का की कोशिश हम लोग करेंगे मैं आशरवादी हूं इसु बेस पॉलिटिक्स फ्यूचर है इस देश का फ्यूचर है और दूसरे डिमोक्रिसी दूसरे देश के व इस चुनाव के साइकल में मैं अपने पार्टी की तरफ से बताना चाहता हूं कि हम अल्रेडी लोगों से बात कर रहे हैं मैनेफेस्टों पर क्यों मैनेफेस्टों कैसी चीज है जो बिलकुल आखरी वक्त पर घोशित होती है जनता का ध्यान भी नहीं जाता है चुनावी अचार बाद में करूंगा मैं पहले अपने मुद्ब बताना चाहता हूं और उसकी तैयारी में हम जुट गए हैं और अम कुछ ऐसी चीजे लाना चाहते हैं जो टिपिकल पॉलिटिकल डिसकेशन डायलोग में नहीं होती है कुछ आप अधरन देंगी उसका अब जैसे फॉ टेक्नोलोजी है ब्लॉक्चेन सरकार अभी भी मिक्स्ट है कि इसको क्या करना है दुनिया भर में इसमें निवेश हो रहा है दुनिया भर में इसमें एक संस्थागत निवेश हो रहा है लोग इसमें एक्सप्लोर कर रहे हैं रिसर्च कर रहे हैं अपलाय कर रहे हैं गवर् प्रेमेंट एफिचेंसी एंप्रूव हो जाएगी फिर इसमें चीटिंग नहीं पॉसिबल हर बिजली धारक का अपना एक अकाउंट एक डेटा वेरिफाइड डेटा आपके उसमें सिस्टम में आजाएगा तो हेरा फेरी नहीं हो सकती सिमिलरली गन्ने का पेमेंट को सरकार फेट ट्रैक कर पाएगी तो यूस अब लॉक्चेन सम्थिंग एट मुझे नहीं लगता कोई पॉलिटिकल पार्टी पूरे भारत में अभी तक किसी ने बात रखी है इस तरह की इशूस को भी एक्स्प्लोर कर रहे हैं जैन जी आप ने हत्रस गए एक बहुत दुर्भाग्य पूर्ण घटना वहां पर हुई थी महिलाओं के साथ हत्रस हो उन्ना हो ऐसी बहुत सारी घटना है उत्तर प्रदेश में पिछले 5 सालों में हुई है बहुत दर्दनाग घटना है और कई ना कई जाती विरादरी से उपर उठके महिला का सवाल है अब उसके लिए गए आपके उपर पुलीस असॉल्ट भी हुआ डंडे भी पड़े वहां पर कई लेकिन ये तो समाजी कंदोलन है ये किसानों कांदोलन करना है तो जिस तरह आपके बहुको लाठी मारी ये लाठी वियंजै के और वोट का बड़े के बढ़ते के वोट का हिसानले के बारत्तिय जंता आप क्या लेकिन उम्मीद करते हैं क्योंकि ये तो उत्रपदेश की पूरे पूलिटिकल लैंड्सकेप से मिसिंग है कि महिलाओं के जो सवाल हैं चाहे वो महिला सुरक्षा के सवाल हो महिला महिला सुरक्षा के सवाल हो महिला हो क्या राष्टर लोग दल और आप एक यूँया ने विता हैं क्या आप इन मुद्धो को कहीं न पहीं राष्टर लोग दल और जहिंगो जोड़ पाएंगे अज अपने मेनिफस्टों में अपने अपने चुनावी प्रचार में आपने ये बिल्कुल ठीका जब अपराध होता है चुनाव के पहले तो उसे एक रंग दिया जाता है और जो यूपी जी सरकार राई योगी जी ने पहला फैसला लिया कि हम एंटी रोमियो स्कोर्ड बनाएंगे फ्रैंकली मुझे अटपटा लगता है क्योंकि रोमियो एंजुलियेट एक फेबल है प्यार के बारे में अब किसी को थेटर की जानकारी हो इतिहास की जानकारी हो तो उसे नेगिटिव कॉन्टेशन देना हो ऐसे ही अजीव है अजीव है बिल्कुल तूसरी बात आप यह कह रहे हो के महिला हो के तुम तो काबिल नहीं हो तुम अपने हित को समझने में सुरक्षित रखने में सक्षम नहीं हो तुमें जरूरत है संरक्षन की और संरक्षन कौन देंगे पुरुष प्रधान देश में पुरुष पुरुष का डंडा तुमें बचा सकता है नहीं माफ करें यह महिला से शक्ति कर पहले घरवालों को खाना पड़ो से हैं, सबसे आखिर में आगर जो बचा को चाहो खा लें, वोट करनी की क्या जोरवर्थ है, परिवार जैसा जा रहा है, उसके साथ चलें, रादनीती करोगी, यह उसी मानसिक्ता का एक लक्षन है, और योगी जी और बीजेपी की सरकार में आज शामिल लोग इसी मानसिक्ता कि प्रमान बार बार दे चुके हैं, रेपिस्ट को रखना, बढ़ावा देना, पॉलिटिकली मेरे समझ से परह है, मैं शायद पहला राजनितिक व्यक्ति हूँ, जो यह कह चुका है, कि हम कोई भी महिला के विरुद कोई अपराद, संगी महिलाओं के, राजनितिक छेत्र में, जब मैं देखता हूँ, कि हमें भी चैन करना पड़ता है, मैं संगठन के लिए जिम्मेदार हूँ, मैं भी ढूंगता हूँ कि मेरट में, महिला संगठन में, कौन अच्छी महिला हैं, जो काम कर रही हैं, कैसे जोड़ें, मीटिंग्स मैं वे नहीं आती है, सभाओं में नहीं आती है, मैं अगर गाव में चला जाओंगो, तो तो टेलेंट डेफिसेट भी है, मैं चाहता हूँ, कि जादा से जादा महिलाओं को हम अगले विदान सभाँ में टिकट दें, लेकिन उसके लिए पहले ग्राउंड वर्क होना उसके लिए पहले उनको खुद इच्छाएं व्यक्त करनी पड़ेंगे, वन्ना किसी की बहु, किसी की बेटी, यही बनके वो रह जाएंगे, बड़े नेता की वाइफ, तो एक्चुल महिला इंपावर्मेंट तब होगा, जब खुद महिला जो फील्ड में काम कर रहे हैं, मह कॉंप्लेक्स इशू है, बट जितना मैं कर सकता हूं करूंगा, बाकी हमारे महिला विंग को मजबूत कर रहे हैं, राज महिला आयो की एक सदस ने अपने पद को छोड़के, पार्टी में जिम्मेदारी ली है, महिला हमारे प्रकोस्ट की अध्धक्ष हैं, तो महिला को बहुत बहुत धन्यवाद आपका चल्चत्रवियान में हमारे साथ जुड़ने के लिए, क्या इस बार उत्तरप्रदेश के चुनाव में जाती है समी करणों से भी आगे बहुत सारे एहम हुश्से, क्या इस बार इस चुनाव का हिस्सा बन पाएंगे, क्या इस बार परदेश का चुनाव शायद बहुत ही करीबी से देखने वाले है, पूरा मुल्क, इससे बहुत कुछ आगे की राजनीत में भी निरभर होगा, और पश्चे मुत्रप्रदेश के युवा नेता, एक बहुत ही महत्वपूर नेता, जैन चौदरी जी आज हमारे साथ जुड क्योंकि आने वाले महीनों में जब तक चुनावाएंगे, इसी तरह के मुद्दे हम आपके सामने बार बार लाते रहेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया। हुट्जैंट जी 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 चडरी!